हेलो गाईज, वेलकॉम डूटेकिया सुर्यूडिव चैनल और गैस कुछ दिन पहले ये इमेज बहुत ज़्यादा लीक हो रही थी, बताया जारे था कि इन्फिनिक्स की तरफ से इन्फिनिक्स होट नाइन यहापर डिवाइस रहने वाले है, लेकिन मैं वही टाइम आपको लाद यह था कि इन्फिनिक्स का होट नाइन नहीं है, वह अलक डिवाइस है, यह कोई इन्फिनिक्स का अच्छा से यहापर अपग्रेट वाला डिवाइस है, और फाइनली यहापर यह इमेज जो आपको बताय जा रहे थी, उसका नाम यहापर पता चल चुका है, सारे कर दोगे, सो गाइस चली वीडियो स्टार्ट करते हैं, अचल के दिन में एक वीडियो दाला था, फ्लैक्शिप स्मार्टफोन आपको आज की डिमें लेना चीए, यह एक मिड रेंज में मतलब 15-20-1000 के स्मार्टफोन में सारे काम हो जाते हैं, तो जरूर से वीडियो अपन नोट 7, जी हाँ, होट 9 नहीं है, इन्फिनिक्स नोट 7 से नाम से यहाँ पर यह डिवाइस जो ऑफिशल जो है, ग्लोबल वेबसाइट पर इन्फिनिक्स के जा चुका है, इंडिया में अगर लॉंच की बात करें, तो इंडिया में यह बताया जा रहें, में के महीने में आ स्पेक्स की बात करें, तो 110 परसेंट आपको कंफर्म स्पेक्स बताने वालों, कोई लीक वगरा नहीं है, कंफर्म वेबसाइट से आपको बता रहो, बिल और डिजाइन के एकर हम बात करें, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, बैक में काफी बडियाजी सर्कुलर टाप का क मैसिव बड़ा सी डिस्प्ले मिल जाता है, पंच होल के साथ में, रेसलूशन जो यहाँ आपको HD प्लस का यहाँ पर देखने को मिलेगा, और यह IPS डिस्प्ले के साथ में देखने को मिलता है, रह में स्टोइच के बारे में बात करें, तो बताया जारे जो बेस वरिंड हो आपका 464 से स्टार्ट होगा, ट्रिपल कार्ट स्लोट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, प्रफॉर्मंस के अगर हम बात करें, तो इन्फिनिक्स वाले लोगों से हाथ जोड लिया था क्या भाई को अच्छा प्रूसर इस्तमाल करो, फाइनली उन्हों यहाँ पर सुन आपको छुट कारिंशा के बारे में बात करें तो यहाँ पर अगेन आपको court गेम्रे का set-up मिलता है, जो primary sensor है, वा आपको 48 MPs का देखने को मिलता है, वो यह म्यन सेंसंग क का Gm1 Sensor कے साथ में देखने को मिलेगा, बाकी कि की आपको जो ultra widical lens, macros lens होग देखने को मिलेगा, Selfie Camera के अगर हम बात करें तो वो भी Confirm नहीं हुआ है I think 16 Megapixel के आसपास का आपको देखने को मिलने वाला है अगर हम बात करें आपको Android वर्जिन और UI के बारे में तो Out to the Box आपको Android 10 मिलेगा ये भी आप आपका XOS में रन करेगा Sunsus के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको सारे Sensor देखने को मिल जाते है Side Mounted आपको Fingerpit Scanner देखने को मिलेगा Face Unlock का Feature भी देखने को मिल जाएगा और Kamal का Feature ये फोन में मुझे ये लगा क्योंकि ये बजट सेग्मेंट का मिटरिन सेग्मेंट का स्मार्टफोन है लेकिन यहाँ पर आपको Dual Studio Speaker का सपोर्ट देखने को मिलेगा मतब Bottom में एक स्पीकर मिलता है वो तो मिलेगा इसाथ पर आपको Earpiece में भी जो है तो ये बूरा package जो आपको Infinix Note 7 में देखने को मिलेगा अब क्या price point पाएगा तो officially तो यहाँ पर चले गया लेकिन price point और रिविल नहीं हुई है अगर Indian pricing में मैं अगर ये specs वगरा आपने हिसाब से अगर price point देखू तो अगर ये इंडिया में जो है 10, 11,000 GST वगरा लगके आएगा क्योंके में में आएगा तो में भी 11,000-12,000 रुपे के आसपास ये आपको देखने को मिल सकता है and for that price point ओवराल काफी अच्छा smartphone Infinix की तरफ से देखने को दिख रहे but ये display जो है यार इस पर मुझे यहाँ पर थोड़ा सी डाउट हो रहा है कितना बड़ा display HD plus की जागा full HD plus दे देते तो perfect smartphone बन सकता था अधरवाई still यहाँ पर काफी अच्छा Infinix ने फीचर यहाँ पर प्रोवाइट करा है पर क्या मुझे comment section बताना आपको यहाँ पर यह phone कैसा लगा और यह सारे specs के साथ में आप इंडिया में GST को देखते वे क्या price phone यहाँ पर यह smartphone के लिए देना चाओगे जो ज़रूर बताना नीचे मुझे comments में सब्सक्राइब करें लाइक करें चैर करें चैनल को सब्सक्राइब कर देना मिलता आप सब्सक्राइब किसी वीडियो में जब तक के लिए थैंक यू